ॐ गं गणपतये नमः।
नमस्कार दोस्तों, Safla Ekadashi के पावन दिवस पर आप सभी को हमारी ओर से शुभकामनाएं। वैसे तो आप सभी ने एकादशी व्रत के बारे में सुना ही होगा। ये जो व्रत है यह पौष मास के कृष्ण पक्ष एकादशी के दिन किया जाता है। दोस्तों, इस दिन देव श्री विष्णु भगवान का पूजन होता है। इस व्रत को करने वाले व्यक्ति को व्रत के दिन प्रातः स्नान करके भगवान नारायण की आरती करनी चाहिए और भोग लगाना चाहिए, क्योंकि इस दिन भगवान नारायण की पूजा का विशेष महत्व होता है। पुण्य प्राप्ति के लिए ब्राह्मणों और निर्धन लोगों को भोजन कराना चाहिए और दान देना चाहिए। इस दिन जागरण करते हुए कीर्तन पाठ करना तो अत्यंत ही फलदायी होता है। इस व्रत को करने से समस्त कार्यों में सफलता मिलती है। यह एकादशी व्यक्ति को सभी कार्यों में सफलता प्रदान कराता है। दोस्तों, Safla Ekadashi के विषय में कहा गया है कि कई सौ वर्षों तक तपस्या करने से जो पुण्य प्राप्त होता है, उतना ही पुण्य पूर्ण भक्ति के साथ एकादशी व्रत और विधिवत पूजा करने से मिलता है। यदि आप Safla Ekadashi का विधिवत पूजन और पाठ कराना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.askganesha.com पर जाकर हमारी ऑनलाइन पूजा सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। इसके साथ ही दो अनमोल वचन कहते हुए आपसे विदा लेते हैं दोस्तों कि जिंदगी की आधी शिकायतें ऐसे ही ठीक हो जाएं अगर लोग क्या करें दोस्तों, एक दूसरे के बारे में बोलने की जगह एक दूसरे से बोलना सीख जाएं। मेरे कहने से बस एक बार दिल पर हाथ रखकर ये बोलकर और महसूस करके देखिए दोस्तों कि मेरे पास वक्त नहीं है नफरत करने का उन लोगों से जो मुझसे नफरत करते हैं। मेरे पास वक्त नहीं है नफरत करने का उन लोगों से जो मुझसे नफरत करते हैं, क्योंकि मैं व्यस्त हूँ उन लोगों में जो मुझसे मोहब्बत करते हैं। धन्यवाद दोस्तों।
ॐ गं गणपतये नमः।